हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो neet UG 2022 स्टूडेंट जो जो काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, allotment letter का वेट कर रहे हैं, उन सभी के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाली है। गाइस, बिहार स्टेट ने एक ऑफिशियल नोटिस जारी कर दिया है काउंसलिंग और अलॉटमेंट को लेकर। तो आज मैं इस वीडियो में यही आपको बताने वाली हूँ। तो जिन भी स्टूडेंट्स ने बिहार स्टेट के लिए अप्लाई किया है और जो भी बिहार स्टेट के कैंडिडेट्स हैं, उन सभी के लिए वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी। तो आज इस वीडियो में पूरा डिस्कशन होने वाला है। इससे पहले गाइस, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आपको neet UG से रिलेटेड की सभी स्टेट्स की अपडेट आपको इस चैनल के थ्रू मिलती रहे टाइम टू टाइम। अब देखिए गाइस, सबसे पहले हम बात करते हैं बिहार स्टेट का जो ऑफिशियल नोटिस है वो जारी हो चुका है लेटेस्ट। तो क्या आया है देख लेते हैं हम एक बार। तो गाइस, ये ऑफिशियल नोटिस है स्टूडेंट्स के लिए, बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद, ठीक है, किसके लिए है ये? डिप्लोमा सर्टिफिकेट प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा डीसीसीई, सरकारी और प्राइवेट क्षेत्र की पैरामेडिकल इंटरमीडिएट स्तरीय, ये पैरामेडिकल के लिए है गाइस, आप देख सकते हैं, ठीक है। क्या दिया गया है इसके अंदर? B C C B D C क्रम में डिप्लोमा सर्टिफिकेट प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा 2022 के आधार पर बिहार सरकार के विभिन्न पैरामेडिकल इंटरमीडिएट स्तरीय तथा पैरामेडिकल पाठ्यक्रमों की सीटों पर ऑनलाइन काउंसलिंग हेतु डी सी ई सी 2022 में सम्मिलित सभी पात्रता प्राप्त अभ्यर्थियों संबंधित अभिभावकों संस्थाओं को सूचित किया जाता है कि डी सी ई सी ई के आधार पर सेकंड राउंड सीट आवंटन नामांकन की सूची पूर्व निर्धारित तिथि एवं कार्यक्रम अपरिहार्य कारणवश निम्नवत पुनः निर्धारित किया जाता है। तो गाइस चेंज कर दिया गया है, जो शेड्यूल था वो वो क्या शेड्यूल चेंज किया गया है देख सकते हैं। Second round provisional seat allotment result publication date होगी वो पहले जो थी चार नवंबर थी और अब क्या कर दी गई है, दस नवंबर कर दी गई है। चार नवंबर को रिजल्ट नहीं आया, ठीक है। आप आ, जो अलॉटमेंट ऑर्डर है वो कब से डाउनलोड कर पाएंगे? पहले चार नवंबर से चौदह नवंबर था गाइज, अब होगा ये दस नवंबर से अट्ठारह नवंबर तक, ठीक है। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और जो एडमिशन होगा सेकंड राउंड का, पहले जो डेट दी गई थी वो दी गई थी नौ नवंबर से चौदह नवंबर, लेकिन अब चेंज होकर तेरह नवंबर से अट्ठारह नवंबर हो चुकी है। तो विज्ञापन संख्या बी सी सी बी अठा दिनांक अठारह अक्टूबर 2022 एवं 2022 दस दिनांक पाँच सितंबर 2022 की शेष शर्तें एवं नियम यथावत रहेंगे, ठीक है। बाकी जितने भी नियम हैं वो सभी सेम रहेंगे। तो गाइज़ ये ऑफिशियल नोटिस था पैरा मेडिकल स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। तो फिर भी अगर इन सबसे ले लेकर आपको कोई डाउट होता है तो आप कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। तो गाइस जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.